मुद मंगलमय संत समाज, सम्माननीय धर्म प्रेमी भाइयों एवं भक्तिमती माता बहनों, हम लोगों को दो प्रकार की आवश्यकताएं होती हैं। एक है जो दृश्य है और दूसरा है जो अदृश्य है। आप लोग की भाषा में कहूँ तो विजुअल एंड इनविजुअल, दृश्य और अदृश्य, ये दो प्रकार की ज़रूरतें होती हैं। <clears throat> दृश्य क्या है? जिससे हमारा जीवन गुजर हो, ये हमारी आवश्यकता है। जैसे भोजन, कपड़े, मकान, गाड़ी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। दृश्य का मतलब जो दिखाई दे, <clears throat> घर में है यहाँ, और जो दिखाई दे रहा है वो हमारी ज़रूरतों के हिसाब से ही तो है, तो हमारी आवश्यकता है। और दूसरी जो हमारी आवश्यकता है वह अदृश्य है। अदृश्य क्या है? और ये इतना ही, उतना ही महत्वपूर्ण है जितना दिखाई देने वाली चीज़ें। और वह है जो अमूर्त है, अदृश्य है, आपस का प्रेम, विश्वास, मन की शांति, क्षमा करने का भाव, प्रेम, सम्मान, ये सब हमारी आवश्यकताएं हैं। हम क्या समझते हैं? हमें भोजन मिल जाए, कपड़े मिल जाए, रहने की जगह मिल जाए, काम हो गया। ईसा मसीह ने वाक्य कहा है, you can not live by bread alone. You कहो, वी कहो, एक ही बात है। हम सिर्फ रोटी से जिंदा नहीं रह सकते। <clears throat> तो क्या मैं ये कह रहा हूँ कि रोटी की ज़रूरत नहीं है? रोटी की ज़रूरत है, कपड़े की ज़रूरत है। ये हमारी प्रारंभिक आवश्यकताओं में से है। इसके बिना जीवन नहीं चलता है।
लेकिन इसके साथ-साथ कुछ और चाहिए। कल्पना करिए, एक सुंदर सा भवन हो, मकान हो, और सारी व्यवस्था हो उसमें। आपको कह दिया जाए आप वहाँ रहें, सारी सुविधाओं और व्यवस्थाओं से संपन्न है वह घर, वहाँ रहें, लेकिन शर्त क्या है? आप केवल अकेले रहेंगे, बस, आपके अलावा कोई नहीं। और जो वहाँ सिक्योरिटी गार्ड होगा ना, वो भी आपकी भाषा नहीं समझ सकता है। कितने दिन तक आप रह पाएंगे? उस मकान में सारी सुविधाएं हैं, लेकिन आपसे कोई बातचीत करने वाला नहीं है। कब तक रहेंगे? थोड़े ही दिन में हम सभी पागल हो जाएंगे। एक राजा ने प्रयोग किया था इसका, <clears throat> मैंने पढ़ा। थोड़े ही दिन में आदमी पागल हो गया, क्योंकि पागलपन के लिए केवल बाहर की जरूरत नहीं पड़ती है कि बाहर के लोग गलत करें तब हम पागल होंगे। लगता तो है, जैसे आपको एक कमरा में बंद कर दें, अच्छा उसमें कोई व्यवधान नहीं है, कोई बोलने वाला नहीं, कुछ भी करने वाला नहीं है, सब कुछ वहाँ सुविधा है, तो क्या होगा फिर? दीपावली तो ख़त्म हो गई है, तो पटाखे बंद कर दो। तो वो पहले जो सारी भी, पहले क्या होता था कि कोई हमको बुरा बोले, कुछ कहे, हम उनसे बोले, कोई हमारे साथ कुछ करे हम उनसे करें, कोई प्रेम करे तो प्रेम करे, नफरत करे तो नफरत करें, कोई दो शब्द बोले हम चार शब्द, ये क्या है? जुड़ाव बाहर है। लेकिन वो सारे जुड़ाव बाहर ख़त्म हो जाते हैं तो अंदर जो छिपा है ना वो बाहर आता है, वो बाहर आता है। आप लोग ख्याल करें, जब कभी आप बिस्तर पर जाते हैं, वहाँ तो कोई आपको, आपके साथ में कोई व्यवहार करने वाला नहीं है, लेकिन तब वो सब यादें आने लगती हैं, बातें याद आने लगती हैं, और वो हमें विचलित करने लगती हैं, प्रभावित करने लगती हैं। और वही सारी आदतें हैं जो हमने वहाँ संग्रह किया है, वहाँ हमने उसको बना रखा है मन में, और वो सब जब बाहर आती हैं अंदर से, तब हम बहुत परेशान हो जाते हैं, क्योंकि हमारे ही जीवन में बहुत ऐसी बातें हो जाती हैं, कुछ बहुत नहीं तो कम से कम कुछ तो हो जाती हैं। कुछ ऐसी घटनाएं, कुछ ऐसी बातें होती हैं जिन्हें हम लोगों के बीच कह नहीं पाते हैं, और जो छिपाते हैं ना, वो हमें बहुत पीड़ित करता है।
जिन बातों को आप किसी को नहीं बताना चाहते हैं, उन बातों से आप पीड़ित रहते हैं, दुखी रहते हैं। इसलिए आवश्यकता है कि हमें कोई प्रेम दे, कोई हम पर विश्वास करे। मैंने क्या कहा? दो प्रकार की ज़रूरतें हैं, एक जो दृश्य है और दूसरा जो अदृश्य है। अदृश्य प्रेम दिखाई नहीं देता, आपस का विश्वास दिखाई नहीं देता, सम्मान दिखाई नहीं देता, शांति दिखाई नहीं देती, लेकिन इसकी कितनी आवश्यकता है। कई बार, कई बार वस्तुओं से भी ज़्यादा, भोजन से भी ज़्यादा इसकी आवश्यकता होती है। कैसे? मैं एक चीज़ पूछूं आपको, भोजन आप कितनी बार करते हैं? 24 घंटे में भोजन कितनी बार करते हैं? 2 से 3 बार, है ना? सुबह नाश्ता कहते हैं, ब्रेकफास्ट कहते हैं, दोपहर का भोजन होता है, लंच कह लो, रात में डिनर, रात्रि का भोजन हो गया। यही तो हुआ ना 3 बार। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं, अच्छा 3 ही बार नहीं खाते हैं, 4-5 बार भी खाते हैं, उनकी बात तो छोड़ दीजिए, 4-5 बार खाने वालों की। लेकिन ज़्यादातर होता क्या है, 3 बार हम लोग खाते हैं। अच्छा, 3 बार जो भोजन करते हैं 24 घंटे में कितना समय लगता है? टोटल करके बताएं। मान लो एक समय में 20 मिनट, तो 3 समयों में 60 मिनट, 1 घंटा लगा। 23 घंटे में 1 घंटा आप भोजन कर लें तो बाकी समय भोजन की जरूरत नहीं है। लेकिन प्रेम कितने घंटे चाहिए? विश्वास कितने घंटे चाहिए? अच्छा, 1 घंटा प्रेम हो, बाकी समय लड़ाई झगड़ा हो, चलेगा? मैं जो यहाँ से मैसेज देना चाहता हूँ वो पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है? प्रेम 24 घंटे चाहिए, आपस का विश्वास हर समय चाहिए।
उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक आदमी बाहर से काम करके आया, भूख लगी थी, मेहनत करके आया था, तो घर के अंदर आया, आते ही कहता है अपनी, आ, श्रीमती से कहा कि आ, मुझे भूख लगी है, भोजन दो, जल्दी भोजन दो मुझे। पत्नी अंदर से क्या कहती है, मैं तुमसे प्रेम करती हूँ। पति महोदय ने सोचा शायद नहीं सुन पाई होगी, थोड़ी आवाज़ बढ़ाकर लाउडली कहता है, अरे मुझे भोजन चाहिए, भूख लगी है। तो वो जो अंदर गृहिणी थी, श्रीमती थी, वो भी आवाज़ बढ़ाकर बोलती है, अरे मैं तुमसे प्रेम करती हूँ। अब तो बहुत कम लोग संभाल पाएंगे ना, <laughs> नहीं तो फायर तो होना ही है। भूख लगी है, प्रेम के बारे में कह रही है, प्रेम करती हूँ कह करके। वो छल्लाया और चिल्लाया, मारो तुम प्रेम पर गोली, मुझे भोजन दो। वो सुन लेती है, मारो प्रेम पर गोली, मुझे भोजन दो। गई किचन पे, थाली और कटोरी में भोजन सजाती है और ला करके उसके सामने पटक देती है, ले खाओ। अब स्वाद मिलेगा कि नहीं भोजन में? स्वाद मिलेगा? क्यों? भोजन ही तो है। एक रिक्शे वाले से भी पूछो तो क्या कहता है, भैया इज्जत की दो रोटी चाहिए। सही है ना? भोजन तो चाहिए लेकिन प्रेम पूर्वक हो, आदर पूर्वक हो, सम्मान की जरूरत है। वो दिखाई तो नहीं देती है। हम लोग क्या करते हैं, दिखाई देने वाली चीज़ों के लिए बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन जो दिखाई नहीं देती है, जो रिश्तों को बनाए रखती है, संबंधों में मधुरता लाती है, आपके जीवन को सफल बनाती है, उन चीज़ों के लिए मेहनत ही नहीं करते हैं। <coughs> हम क्या समझते हैं, ये सारी चीज़ें आएंगी तो वो अपने आप हो जाएगा। जैसे बहुत सारा पैसा होगा, हम बड़ा सा मकान बना लेंगे, बड़ी सी गाड़ी खरीद लेंगे, हमारे कपड़े बहुत कीमती हो जाएंगे और भोजन भी स्टैंडर्ड का हो जाएगा, बहुत सारा बैंक बैलेंस हो जाएगा, तो फिर अपने आप खुशी भी आ जाएगी, प्रसन्नता भी आ जाएगी, शांति भी मिल जाएगी। नहीं, उसका काम अलग है। धन का काम है जीवन गुजर के लिए व्यवस्था कर दे, लेकिन धन में क्षमता नहीं है कि वो आपको शांति भी दे दे, सुख भी दे दे। देखिए, मैं धन का विरोधी नहीं हूं और कोई भी नहीं है धन का विरोधी, <coughs> लेकिन धन पर्याप्त नहीं है। It is necessary but not enough. आवश्यक तो है। जैसे ये उदाहरण मैं कहता हूँ, आप गाड़ी चलाते हैं, कार चलाते हैं, बाइक चलाते हैं, वो सब किससे चलती हैं? पेट्रोल से, तेल से। तेल के बिना गाड़ी नहीं चलती, लेकिन क्या गाड़ी आप तेल के लिए चलाते हैं? क्या मेरा प्रश्न गया वहां तक? मैं फिर से कह रहा हूं, तेल के बिना गाड़ी नहीं चलती, लेकिन क्या गाड़ी आप तेल के लिए चलाते हैं? नहीं, किसी और काम के लिए चलाते हैं। इसी प्रकार धन के बिना हमारा जीवन नहीं चलेगा, लेकिन क्या जीवन धन के लिए है? जीवन धन के लिए है? नहीं, जीवन का कुछ और ही उद्देश्य है। क्या हम उस उद्देश्य के, जीवन उद्देश्य के लिए आगे बढ़ रहे हैं? धन का काम तो केवल इतना है कि हमारा जीवन गुजर हो जाए और बढ़िया से हो जाए। कोई भी आदमी काम करता है, क्यों? खेती करता है, व्यापार करता है, नौकरी करता है, यही तो उद्देश्य है, धन अर्जन, अर्निंग कर ले और धन अर्जन करके जीवन गुजर कर ले, बढ़िया सा, ठीक से हो, बढ़िया से मकान हो, बड़ा मकान हो, कोई दिक्कत नहीं है, गाड़ी अच्छी हो, बड़ी हो, एक नहीं दो दो हो, कोई दिक्कत नहीं है, <coughs> कपड़ों का भी ढेर लग जाए वो भी कोई दिक्कत नहीं है। मतलब क्या आ, आ, करना होना क्या चाहिए सचमुच? आपका मन कैसा है? क्या आप प्रसन्न रहते हैं? ऐसा तो नहीं है कि एक सुंदर भवन में रह करके आपका मन अशांत हो, जल रहा हो, ऐसा तो नहीं है। ये सारी चीजें आपको शांति प्रदान नहीं कर सकती है। मैं एक उदाहरण दूं, आप किसी कार्यक्रम में गए, चाहे किसी की शादी हो या फिर कोई भी ऐसा कार्यक्रम, सामाजिक हो, पारिवारिक हो, कोई ऐसा कार्यक्रम है जहाँ गए, जहाँ बहुत से आपके परिचित मित्रगण हों, परिवार के लोग हों, उसी बीच में सबके सामने एक आदमी आपका घोर अपमान कर दिया, कटु कटु शब्दों में आपके लिए गलत कहा। मन कैसा होगा उस समय? आप जवाब भी नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं, क्योंकि जवाब देने का मतलब संघर्ष बढ़ना, लड़ाई बढ़ना।
और आपका मन खिन्न हो जाएगा, अमरस से भर जाएगा। इतना अपमान, मन क्या करेगा, मैं इसमें रहूं, मैं यहाँ रहूंगा ही नहीं। और मन इतना अशांत हो गया इन सारी बातों को। आप क्या करेंगे, वहाँ से चल देंगे। किससे गए हैं? अपनी गाड़ी से। कौन सी गाड़ी? एयर कंडीशन गाड़ी। गाड़ी में बैठे, उससे क्या होगा? एसी भी चला दिए ना, शरीर तो ठंडा होगा लेकिन मन, मन ठंडा नहीं होगा। घर में भी आ गए, बढ़िया घर है, एकांत घर है, घर से शीतलता मिल जाएगी। और आपको बताऊं क्या हो जाएगा? पत्नी ने कहा आओ भोजन कर लो, क्या कहेंगे आप? नहीं है भोजन करने का मन। अशांत मन जब होता है ना, भूख भी चली जाती है। अब ये चीज जो बाहर से कचरा आ गया है, जो वहां से किसी के द्वारा, उसे निकालने की शक्ति हमने अर्जित नहीं की है, वो तरीका नहीं अपनाया है जिससे उस कचड़े को सफाई कर दे। घर के कचड़े को तो साफ करना हम जानते हैं, कपड़े के मैल को धोना जानते हैं, शरीर के मैल को साफ करना जानते हैं, लेकिन मन के मैल को, मन में आए हुए कचड़े को कितने लोग जानते हैं? सदगुरु KABIR ने कहा है, जो तू साचा बाणिया सांची हाट लगाओ, अंदर झाड़ू दे के कूड़ा दूरी बहाओ। कितनी अच्छी बात साहब कहते हैं। यदि तू सच्चा ज्ञान का व्यापारी है, सांची हाट लगाओ, सही बाजार लगा। अर्थात हाट ये सत्संग ही तो बाजार है जहां सौदा खरीद सकते हैं, जहां ज्ञान का आदान प्रदान हो। बाहर के बाजार में वस्तुओं का आदान प्रदान होता है, रुपया विनिमय का माध्यम है, आप पैसे देते हैं, सामान ले लेते हैं। इसी प्रकार से ज्ञान का आदान प्रदान यही तो होना है, विचारों का आदान प्रदान। तो यहां पर कहते हैं साहब कि वो क्या करना है, अंदर झाड़ू दे के कूड़ा दूरी बहाओ, अंतस में झाड़ू लगाओ। और मैंने कहा ना, कचड़े कैसे आते हैं? देखकर, सुनकर, छूकर, खाकर। ये जो हमारी इंद्रियां हैं ना, आंख, नाक, कान, जीभ, चाम, यहीं से। अच्छा, इनसे अच्छी बातें भी आती हैं, लेकिन गलत बातें भी आने की संभावना रहती। जैसे आपका मकान, मकान में खिड़की है, दरवाजे हैं। अच्छा, क्यों है खिड़की दरवाजे? खिड़की में, खिड़की से हवा और प्रकाश, दरवाजे से आना और जाना। लेकिन आप क्या देखेंगे, साथ-साथ में उन्हीं खिड़की दरवाजों से धूल और कचड़े भी आते हैं। कोई अलग नहीं है रास्ता। ज्ञान आप यहाँ से अर्जित करते हैं। आंख से देखते हैं रूप का ज्ञान होता है, कान से सुनते हैं शब्द का ज्ञान होता है, जीभ से रस का ज्ञान होता है, त्वचा से स्पर्श का, नाक से गंध का। तो ज्ञान तो आवश्यक है जीवन जीने के लिए, लेकिन ज्ञान के साथ साथ अज्ञान भी आता है। रूप के साथ साथ में वह रूप भी देख लेते हैं जो देखना नहीं चाहिए। कल मैंने चर्चा की थी ना, सबके हाथ में मोबाइल, अब सबके हाथ में टीवी, मोबाइल ही नहीं कहना चाहिए। आप उस मोबाइल के माध्यम से क्या देख रहे हैं आपको पता है? क्या दृश्य देख रहे हैं, क्या शब्द सुन रहे हैं? क्या आपके जीवन के लक्ष्य को पाने में वो सहयोगी हैं? ध्यान दीजिए इस चीज को। क्या आप टीवी में जो देख रहे हैं, अखबार में जो पढ़ रहे हैं, ज़्यादातर बातें तो नकारात्मक होती हैं। आप अखबार निकालो, पढ़ो सुबह से क्या होता है, वहाँ गाड़ी उलट गई है, उस नेता ने ऐसा किया, उसने गबन किया, उसने झूठ बोला, उसने मार, उसने हिंसा। 90% से भी ज़्यादा समाचार केवल नकारात्मक होते हैं, जो आपके लिए बिल्कुल अनुपयोगी नहीं, दुरुपयोगी, बहुत ही गलत होते हैं वो। क्यों क्यों मैं कह रहा हूँ, जरा ध्यान दीजिए इस चीज़ को। क्योंकि जो आप अंदर डालते हैं वो आपका चित्त का विषय बन जाता है, हिस्सा हो जाता है, और वही आपका चिंतन का भी हिस्सा बन जाता है। जैसे आप रात में भोजन किए, ख्याल करिए, भोजन करते हैं तो जो भोजन पेट में डालेंगे उसी को तो पेट पचाएगा, और जब पचेगा तो उसी का तो रस बनेगा। उसी प्रकार आप जो अंदर डाले हैं, पढ़कर, सुनकर, देखकर, वो अंदर गया, अब उसका मन डाइजेस्ट करता है, उसे पचाता है और उसका रस बनता है। यदि हमने गलत विचारों को कंसीव किया, गलत विचारों का इनपुट किया है, तो क्या होगा? अंदर गलत रस बनेंगे और वो जाकर के यहाँ इकट्ठा होगा अंतस में। ये नियम है। देखो, ये नियम मैं बनाया नहीं हूँ, मैं सच बता रहा हूँ। ये हर आदमी अनुभव कर सकता है। जब आप रात में गलत दृश्य देख करके सोएंगे, लड़ाई झगड़ा, मार काट, छल कपट, सपने कैसे आएंगे?
एक बात। दूसरी बात, जब सुबह जागेंगे किस बात की याद आएगी? ये नियम है, रात में सोते समय जो अंतिम विचार होता है सुबह का प्रथम विचार होता है। हम लोग जब छोटे थे तो कहते थे रात में सोने के समय कह दो अपने आप से, अपना नाम ले लो और कहो मुझे सुबह पाँच बजे उठा देना। कहे प्रयोग किए थे, कहते हैं। और आप हैरान हुए होंगे, बिना घड़ी के एक्यूरेट पाँच बजे उठ गए। क्यों उठ गए? अंदर बैठा है ना परमात्मा, <laughs> अंदर बैठा है ना, वो कभी नहीं सोता है। शरीर सोता है, मन शांत हो जाता है, लेकिन परमात्मा जो भीतर आत्मा है वो हमेशा जागृत रहता है, बहुत अलर्ट। वहाँ बायोलॉजिकल क्लॉक कहते हैं उसको, एक ऐसी घड़ी अंदर में जो हमें जागृत कर देती, समय से उठा देती है। तो वो चीज़ जो अंदर है, जो आपने इनपुट किया है, कंप्यूटर वालों की भी भाषा है, गार्बेज इन गार्बेज आउट, कचरा अंदर कचरा बाहर। बदल दो जीवन को। क्या करो? गुड इन गुड आउट, अच्छा डालो अच्छा बाहर निकलेगा। गलत भोजन जाएगा, गलत शरीर बनेगा, गलत विचार आएंगे, गलत मन बनेगा, गलत जीवन बनेगा। तो बात यहाँ पर यह थी कि आप जो <coughs> ग्रहण कर रहे हैं उस पर ध्यान दीजिए, वो मन है और वो रस बनता है, वो फिर प्रकट होता है जीवन में, प्रकट होता है। बहुत जरूरी है इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना। तो मैं कह रहा था कि जो अदृश्य है, दृश्य है, केवल उसी के लिए मेहनत मत करिए, अदृश्य के लिए भी मेहनत करिए। क्या क्या बताया था? आपस का प्रेम, आपस में विश्वास, रिश्तों को बनाए रखने के लिए, संबंधों को बनाए रखने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? जैसे ये दीवार है, दीवार में क्या किए हैं? ईंटों को रखे हैं, लेकिन केवल ईंटों को एक के ऊपर एक नहीं रखे हैं, उनके बीच में गारा। देखे होंगे मकान बनाते समय, अच्छा बनाते भी हैं, देखना क्या कौन नहीं देखेगा, क्या डालते हैं? सीमेंट और बालू का गारा। अच्छा वो ना हो ईंटें बिखर जाएंगी। ईंटों को जोड़ कर रखने वाला गारा है सीमेंट और बालू। इसी प्रकार मनुष्यों को आपस में जोड़कर रखने वाला जो गारा है ना, वही है प्रेम और विश्वास। प्रेम और विश्वास।
प्रेम क्या है? देखिए, ये कहना तो लोग कहते रहते हैं, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, मैं तुमसे प्रेम करता हूँ, कुछ भी कह देते हैं, इंग्लिश में भी कह देते हैं। अच्छा, उससे क्या होता है? अच्छा, ये लोग समझते भी हैं कि नहीं समझते हैं प्रेम कहते किसे हैं? अच्छा, सदगुरु KABIR ने जो कहा है, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होय, पोथी पढ़ी पढ़ी जगमुआ पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होय। तो किस प्रेम के लिए कहे हैं? वही लड़की और लड़का का प्रेम किस प्रेम के लिए कहते हैं? यहाँ प्रेम का मतलब है, प्रेम किसे कहते हैं? प्रेम की परिभाषा समझिए इस चीज को, दूसरे के हित की चिंता, दूसरे के हित की चिंता। जैसे पति और पत्नी से मैं शुरू करूं, पति ये चिंता करता है, ये सोचता है, मैं ऐसा कौन सा काम करूं, ऐसा कौन सा व्यवहार करूं जिससे मेरी पत्नी अर्थात मेरा जीवन साथी अधिक से अधिक प्रसन्न रहे, अधिक से अधिक उसे आराम मिले, ये चिंता कर रहा है। इसी प्रकार पत्नी चिंता करती है, मैं ऐसा कौन सा काम करूं, ऐसा कौन सा व्यवहार करूं कि मैं अपने पति को अधिक से अधिक प्रसन्न रख सकूं और उन्हें आराम दे सकूं। दूसरे के हित की चिंता, वही प्रेम पनपता है। यही बात है भाई भाई की, यही बात है सास बहू की, यही बात है पिता पुत्र की। एक बहू सोचती है, मैं ऐसा <coughs> कैसा काम करूं, ऐसा कौन सा व्यवहार करूं जिससे मैं अपनी सास को अधिक प्रसन्न रख सकूं और अधिक आराम दे सकूं। ये जो चिंता है ना, वो फिर उसके जीवन को बदलेगा। ये जो सोच है ना, क्योंकि प्रेम भी है नहीं, मुझे करना है, उनके लिए अच्छा करना है, उनको जिससे अच्छा लगे वो काम करना। अच्छा, यही बात सास भी सोच रही है, ये बात सास भी सोच रही है। देखो संबंध कितने अच्छे होंगे, लेकिन तब खराब होने लगता है, मुझे अच्छा मिले, मुझे आराम ज़्यादा मिले, मुझे कम से कम काम करना पड़े, लेकिन चीज़ें सबसे अच्छी मुझे मिले। बस वही तनाव, वही लड़ाई, वही संघर्ष, वो प्रेम नहीं है, प्रेम नहीं है। इसलिए अच्छा, प्रेम को सींचना पड़ता है, हमेशा ध्यान रखो इस चीज़ को। वो उसी प्रकार जैसे ये पौधा है, पौधे में पानी डालते रहो डालते रहो, हरा भरा रहता है।
पुष्पित पल्लवित होता है, फूलता है, फलता है, लेकिन जब पानी डालना बंद कर दो, सींचना बंद कर दो तो पौधा कुम्हलाने लगता है, मुरझाने लगता है। ऐसे ही ये प्रेम भी है, प्रेम को सींचना पड़ता है। सींचो, और नहीं सींचोगे प्रेम कुम्हला जाएगा, प्रेम मुरझा जाता है। आपको कैसे पता चलेगा कि प्रेम मुरझा जाता है? जानते हैं? क्यों नहीं जानते? क्योंकि जीवन की चिंता ही नहीं है किसी को। सच बात तो यह है, जितना आपको घर, मकान, धन, प्राणी, पदार्थ की चिंता है, खुद के जीवन की चिंता है, <clears throat> खुद के मनोदशा की चिंता है, <clears throat> नहीं है। इसलिए इन सब बातों का अध्ययन ही नहीं है, इन सब बातों की वार्ता चर्चा ही नहीं है। <clears throat> आप लोग कथा सुनने जाते हैं, कौन सी कथा सुनने जाते हैं? चाहे भागवत कथा सुनने जाएं, राम कथा सुनने जाएं, पुराण की कथा सुनने जाएं, चाहे कृष्ण, कोई भी कथा सुनने जाते हैं, शिव कथा हो, कोई भी कथा सुनने जाते हैं, क्या सुनते हैं कथाओं में? कथाओं में सुनते हैं पूर्व के महापुरुषों का जीवन चरित्र। बहुत सी ऐसी सभाएं होती हैं जिसमें केवल महिमा। अपने KABIR पंथ में भी जब जाओगे कहीं तो क्या होता है? महिमा, महिमा। KABIR साहब ने ये किया, KABIR साहब ने वो किया, उसने वो किया, उनके शिष्य ये हुआ, वो हुआ, वो हुआ, ये चमत्कार, वो चमत्कार। आपके जीवन में क्या फर्क पड़ा? क्या हुआ? आपके जीवन में कैसे बदलाव आएगा इन सब बातों को लेकर के? जीवन की कथा भी पढ़ो, जीवन की पोथी भी पढ़ो, जीवन कैसे चलता है, जीवन के नियम क्या हैं, हमने सोचा ही नहीं इस चीज को, कैसे काम करता है, <coughs> जीवन को ऊपर की ओर कैसे उठाया जाता है, इन बातों पर भी चिंतन हो और ऐसा हो निर्णय जिससे जीवन आनंद की ओर बढ़े, सुख का अनुभव हो, परस्पर में प्रेम का अनुभव हो, सुंदर स्वास्थ्य का अनुभव हो, समृद्धि का अनुभव हो। जीवन को आप सफल बनाना है, इन सब चीज़ों के लिए काम करना होगा। ये अपने आप होने वाला नहीं है, मेहनत करनी होगी। तो प्रेम की चर्चा मैं कर रहा था। प्रेम आप जब सींचते हैं तो वो हरा भरा रहता है, और जब सींचना छोड़ देते हैं तो वो कुम्हलाने लगता है। मैं पूछ रहा था कैसे पता चले कि प्रेम कुम्हला गया है? एक तरीका, आपस की हंसी चली जाती है, आपस की बातचीत कम हो जाती है। ये इंडिकेट करता है, जीवन हमें इंडिकेट करता है, संकेत करता है कि भाई इस पर काम करो, लेकिन हम ध्यान ही नहीं देते हैं। जब आपस में बैठ करके घर के लोग बात करते हैं और हंस हंस के बातें करते हैं, चाहे वो पति पत्नी हो, दोनों बातें करते हैं, खूब हंस हंस के देर तक बातें करते रहते हैं, बातें खत्म ही नहीं होती है। इसका मतलब है प्रेम की धारा बह रही है, प्रवाहित है। भाई भाई देर तक बातें करते हैं, पिता पुत्र बहुत बातें करते हैं, सास बहुत देर तक हंस हंस के बातें करते हैं। इसका मतलब प्रेम की धारा बह रही है। और कम होने लग जाए, बस पॉइंट टू पॉइंट बात, अच्छा कहाँ गए थे? हाँ अमुक गया था, काम हुआ? हाँ हो गया, दोनों अपने कमरे में, बात खत्म हो गई। समझ लो कुम्हला रहा है, कुम्हला रहा है। कई बार आप देखेंगे एक ही घर में रहेंगे और आपस में बातचीत नहीं करते। ये बहुत बड़ी गलती है हम लोगों की। क्या गलती? अच्छा, गलती पर गलती, गलती क्या हो जाए, कुछ ना कुछ गलती हो ही जाती, मनुष्य होने के नाते हम सभी से हो जाती गलती। अच्छा, गलती हो भी गई मान लो, तो क्या करें? बातचीत बंद कर दें? ज़्यादातर लोग करते हैं, यही गलत होता है। और बातचीत बंद कर देंगे, एक ही मकान में रहेंगे, बातें नहीं करेंगे। एक ही मकान न कहो, एक ही कमरा में दोनों रहेंगे, एक ही कमरा भी नहीं कहो, एक ही बिस्तर पर सोएंगे। एक पूरब तरफ मुंह फुला है तो दूसरा पश्चिम तरफ मुंह फुलाए सोए हैं। ये नरक है कि नहीं है? कहाँ है नरक? क्यों बातचीत नहीं कर रहे हैं? अरे गलती हो ही गई तो क्या करना है? अच्छा, आपसे और हमसे गलती होती तो हम लोग क्या चाहते हैं? एक ही चीज़ चाहते हैं, मेरी गलती को क्षमा कर दी जाए। ये हार्दिक इच्छा होती है, तो दूसरे की गलती पर क्षमा कर दो। एक काम जीवन में जोड़ सको। मैंने कहा ना, क्षमा दिखाई नहीं देती है, लेकिन हमारे लिए इतना आवश्यक है, इतना महत्वपूर्ण है, इसके बिना जीवन भटकने लगता है, दरारें पड़ जाती हैं, विकृति आ जाती है संबंधों में। अपनी गलती हो गई क्षमा मांग लो, दूसरे की गलती हो गई क्षमा कर दो। क्या लगता है कौन सी ऐसी बात हो गई? और कई बार मैं उदाहरण बताता हूं आपको, कभी कभी नहीं, कभी कभी ये स्थिति भी आ सकती है, आपकी गलती नहीं होने पर भी आप क्षमा मांग लें। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, गलती होने पर तो क्षमा मांग ही लें, लेकिन आपको पता चल गया कि गलती सामने वाले की है, लेकिन वो झुक नहीं रहा है, वो क्षमा मांगने की स्थिति में नहीं है। आप ही अपनी ओर से जाके कह दो, छोड़ो, सॉरी, गलती हो गई, क्षमा करो। महत्वपूर्ण गलती किसकी है इसकी व्याख्या करनी नहीं है, महत्वपूर्ण रिश्ते हैं उसे निभाना जरूरी है। रिश्तों में मधुरता लाओ, नहीं तो कुछ काम नहीं आएगा धर्म कर्म, क्योंकि आपस में ही संघर्ष होगा, आपस में ही जलन होगा, आपस में ही फूट होगी, आपस में ही एक दूसरे के साथ तकरार होगी। वहां आत्मा परमात्मा की चर्चा करके कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है। भजन कोई काम आने वाला नहीं है। असली भजन है मन की मधुरता, मन की कोमलता। क्षमा क्यों नहीं मांग पा रहे हैं? क्यों अहम में जल रहे हैं आप? मैं पति हूं। अरे पति हो गए तो कहा हाथी घोड़ा हो गए? क्षमा मांग लो। मैं पिता हूं, मैं बड़ी हूं। उफ, KABIR साहब ने कहा है, बड़े गए बड़ापने रोम रोम हंकार, सदगुरु से परिचय नहीं चारों भरन चमार। KABIR साहब की और भी साखी है, बड़ा हुआ तो याद तो सबको है, जैसे पेड़ खजूर वाला बनना चाहते हैं, कैसा बनना चाहते हैं? खजूर में जानते हैं कांटे ही कांटे होते हैं ऊपर से नीचे तक के, ऊपर से नीचे तक चढ़ो तो कांटे ही कांटे होते हैं। छाया भी बहुत दूर पड़ती है, जहां पर आप छाया का लाभ भी नहीं ले सकते, फल लागे यदि दूर, क्यों बड़े बनते हो? सदगुरु KABIR ने कहा है, सब ते लघुता भली, लघुता से सब होए, जस दुतिया को चंद्रमा, शीश नवय सब कोय। छोटा बन जाओ। चंद्रमा जो द्वितीया का होता है ना, सभी नमस्कार करते हैं। पूर्णिमा का चंद्रमा बहुत बड़ा होता है, अभागा, लेकिन कोई नमस्कार नहीं करते उसको। क्यों? आज तो पूर्णिमा है, कल से वो घटना शुरू कर देगा। और द्वितीया का चांद आज तो छोटा है, दिनों दिन प्रकाश बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है। और पूर्णिमा के चांद में अगले दिन से कालापन बढ़ने लगता है और इसमें प्रकाश बढ़ने लगता। देखो ये बातों को कहने का तरीका है। बात यह है विनम्रता। तो मैं एक अभी कह रहा था, कई बार गलती नहीं होने पर भी क्षमा मांग लो। एक कहानी बताऊं। एक आदमी था, साधक था, गृहस्थ था लेकिन साधक था। ऐसा नहीं है कि साधु ही साधना करता हो, घर में रहते हैं, परिवार के साथ रहते हैं, लेकिन साधना परायण जीवन जीते हैं। और कई बार तो साधु से भी बढ़कर उनका जीवन होता है। बहुत अच्छे लोग होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं। तो वो साधक था।
दामाद को कुछ पैसे की ज़रूरत थी, उनको कुछ व्यवसाय शुरू करना था, धंधा शुरू करना था। पैसा मांगा अपने ससुर से, उन्होंने कहा ठीक है, 3 लाख रुपये वे उनको उधार दे दिए और उनका व्यवसाय चल पड़ा, अच्छी खासी आमदनी हो गई, होने लगी आमदनी, पैसा उनके पास पर्याप्त हो गया। लेकिन वो पैसा लौटाने का नाम नहीं ले रहा था, क्योंकि ससुर है ना, काहे का लौटाने का, वो पैसे नहीं लौटा रहा है। अब कई बार मांगे भी होंगे, पैसा नहीं लौटाया, कई साल हो गए, 10 साल 15 साल। अब क्या होता था, अब जगह जगह लोगों से चर्चा करता था, <coughs> अपने मित्रों में, अपने रिश्तेदारों में, देखो जी अपने दामाद को मैंने पैसे दिए, वो लौटाता ही नहीं है, वो ऐसा है वैसा है। अब जब वो भजन करने बैठता, साधना में बैठता, ध्यान करने बैठता, बस वही बातें आने लगती। बहुत परेशान हो गया, कहा कि ये तो मेरी साधना ही चौपट हो रही है। गुरु जी के पास गए, संत के पास गए और अपनी समस्या रखी, मैं क्या करूं, मैं बहुत परेशान हूं क्योंकि मेरी साधना ही खराब हो रही है इससे, मुझे बताइए। उन्होंने कहा, तो संत ने कहा कि एक काम करो, तुम बाजार चले जाओ, बहुत सारी मिठाई ले लेना, बहुत सारे फल ले लेना और जाकर के अपने दामाद के यहाँ चले जाना और उनसे क्षमा मांग लेना। उसने कहा कभी बात करते हैं आप, मैं क्षमा मांगू, पैसे तो मेरे इसलिए वो, वो लौटा नहीं रहा है। उन्होंने कहा आखिर, तो उसने क्या कहा, <clears throat> देखो कि गलती एक हाथ से ताली नहीं बजती है, दोनों हाथ से ताली बजती है। गलती उनकी भी है तो गलती तुम्हारी भी है। उसने कहा महाराज लेकिन आखिर मैंने कौन सी गलती की है? <clears throat> तब वो संत ने क्या कहा, देखो उसने पैसा लेकर नहीं लौटाया, यह उसकी गलती है, लेकिन तुमने क्या किया, जगह जगह लोगों के बीच <coughs> लोगों के बीच जाकर के उनके बारे में कहा, उनकी बुराई की, उनकी आलोचना की, ये तुम्हारी गलती नहीं है और यही तो तुम्हारे, तुम्हारे लिए भजन, भजन में बाधक बना हुआ है। ये बात समझ में आई। उसने कहा सच तो है। बाजार गया, लिया मिठाई और फल। रात में करीब 9 बज गए थे।
रात हो गई थी। तो जैसे तो उसके दरवाजे पर पहुंचे, 15 साल हो गए थे, अपनी बेटी से मिले, दामाद से मिले, अपने नातियों से मिले, 15 साल। दरवाज़ा खटखटाया और घर के अंदर क्या हो रहा था, भोजन का समय था, सब बिल्कुल कुर्सी पर बैठकर भोजन करने वाले थे। इतने में दरवाज़ा खटखट की आवाज़ आई। बेटा, छोटा बच्चा गया और दरवाज़ा खोला। दरवाज़ा खोला तो जैसे खुला दरवाज़ा तो वो उसके मुंह से जोर से आवाज़ निकल पड़ी, नाना जी आ गए। आश्चर्य! उसके दामाद ने सोचा अभी 15 साल बाद कैसे आ रहे हैं, और उसकी लड़की ने सोचा पिताजी 15 साल बाद आ रहे हैं इस रात को। और वो तो दरवाज़ा जैसे ही खुला, बिना किसी प्रकार अनुमति इजाज़त के धड़धड़ा के अंदर चला गया। टेबल भोजन के लिए जो बैठे थे वहाँ फल और मिठाइयाँ रखकर कहता है अपने दामाद से, बेटा मुझे क्षमा कर दो, मेरे से गलती हो गई। ये बात सुनते ही दामाद रोने लगा, रोने लगा, क्योंकि उसे पता था कि गलती तो मेरी है। रोने लगा और लिपट गया उनसे, रोता रहा। कुछ देर बीते, अलग हुए। अब बेटी की बारी थी। बेटी भी अपने पिता के सीने से लग करके रोने लगी। 15 साल बाद मिलना बड़ी बात होती है। और इसी बीच दामाद अंदर गया, अलमारी से पैसे निकाले और पूरे पूरे पैसे ला करके अपने ससुर के पास रखते हैं, कहें पिताजी ये पैसे आप रख लीजिए। उसने क्या कहा, बेटा मैं आज इन कौड़ियों के लिए नहीं आया हूँ, और जिसके लिए आया वह मुझे मिल गया। इसी शांति की खोज में था, इसी प्रसन्नता की खोज में था, और यहाँ आकर के क्षमा मांग करके मैंने पा लिया। उसने क्या कहा, नहीं पिताजी आप नहीं रखेंगे तो मैं जीवन भर जलता रहूँगा, ये आपको रखना ही है। पैसा तो रख लिया, लेकिन उन्हीं बच्चों में वो पैसे को सब बांट दिया। तब तक 11 से ज़्यादा बज गए थे। फिर क्या हुआ, सभी लोग गाड़ी में बैठे और फिर घर लौटे। 15 साल बाद बेटी अपनी माँ से मिलने जा रही थी, भाभी से मिलने जा रही थी। और जब रात में पहुँचे ग्यारह साढ़े ग्यारह के बाद, जानते हो घर का माहौल कैसा रहा? सब के सब पिघल गए, वो सारे विकार आंखों के रास्ते से धुल के निकल गए। किसी ने बहुत सुंदर कहा है, कुछ बेतुके झगड़े, कुछ बेतुके झगड़े कुछ इस तरह खत्म कर दिए मैंने।
कुछ बेतुके झगड़े कुछ इस तरह खत्म कर दिए मैंने, जहाँ गलती नहीं भी थी मेरी वहाँ भी हाथ जोड़ लिए मैंने। हाथ जोड़ लो, रिश्तों को वापस ले आओ। क्या मतलब है? क्षमा मांगने का अर्थ केवल इतना नहीं होता है कि मैं गलत वो सही। इसका अर्थ है मुझ में उनसे रिश्ते निभाने की काबिलियत ज़्यादा है। उन्हें चिंता नहीं है रिश्ते की, मुझे चिंता है, मुझे क्षमा मांगना है, मुझे बातचीत प्रारंभ करनी है। क्यों पति पति में अनबन है, क्यों बातचीत नहीं करते हैं? बात करना शुरू कर दो। क्यों अनबन हो भाई भाई में? नहीं, बातचीत करो। इसलिए आवश्यक है ये प्रेम को प्रवाहित करें। वस्तुओं को महत्व मत दो, व्यक्ति को महत्व दो, ये ध्यान रखो। एक मैंने अभी तक यही कहा, दृश्य और अदृश्य के बारे में कहा। वस्तु और व्यक्ति, वस्तु महत्वपूर्ण नहीं है, व्यक्ति महत्वपूर्ण है। कोई घर में वस्तु है, टूट गई, खराब हो गई, आप बाजार से फिर ले आओगे, लेकिन व्यक्ति को कहाँ से खरीदोगे? भाई को कहाँ से खरीदोगे? पत्नी को कहाँ से खरीदोगे? बैठिए, जहाँ है वहीं से प्रणाम कर लीजिए, वहाँ से आशीर्वाद भी मिल जाएगा उनका। मैं क्या कह रहा था बताओ? कुछ नहीं कह रहा था? कुछ तो कह रहा था। यही है डिस्ट्रैक्शन। हम्म, क्या कह रहा था? हाँ हाँ, व्यक्ति, ठीक। व्यक्ति का महत्व है, वस्तु का नहीं। वस्तु आती और जाती है, खराब हो जाती है फिर आ जाती है। व्यक्ति महत्व, कोई वस्तु खराब हो गई, व्यक्ति को, जैसे घर में कोई हो और उससे कोई सामान टूट गया, अब उसको लेकर के चिल्लाओ मत, चीखो मत। और ज़्यादातर आदत होती है इन माताओं की, जो खास करके सास हैं <laughs> सास हैं, ओह एक क्या नहीं याद आ गई। पिता और पुत्र सर बैठक में बैठ बैठे हुए थे ड्राइंग रूम में, और किचन से किसी चीज़ के गिरने और टूटने की आवाज़ आई।
पिता ने बेटे से कहा, बेटा जाकर पता तो लगाओ ये किसके हाथ से गिरा है, किसके हाथ से सामान टूटा। बेटे ने क्या कहा, पिताजी मैं यहीं से बता दूंगा। अरे यहीं से कैसे बता दोगे? हाँ हाँ यहीं से बता दूंगा, ये सामान माँ के हाथ से गिरा है और उसी के हाथ से टूटा है। कहा कमाल है। तो वो नौकर था सामने, उसका जाकर पता लगाओ तो किचन में किसके हाथ से सामान गिरा है। तो गया पता लगाने के लिए, आकर कहा कि ये आ, मालकिन से गिरा है। <laughs> बेटे से कहा तू कैसे जान गया यहाँ से बैठे बैठे? बड़ा सरल है पिताजी, क्योंकि एक आवाज़ आई बर्तन के टूटने की, दूसरी आवाज़ नहीं आई। यदि वो आपकी बहू के हाथ से टूटा होता तो माँ की आवाज़ तुरंत आ जाती, तुरंत आ जाती। वस्तु गिर ही गई, टूट गई, इसको लेकर के चिल्लाने से क्या मतलब है? महत्वपूर्ण कौन है? व्यक्ति। ये पूछो कहीं चोट तो नहीं लगी, कहीं तकलीफ तो नहीं हुई। देखो आपके प्रति उनके भाव बढ़ जाएंगे, श्रद्धा बढ़ जाएगी। अर्थात वस्तु की चिंता नहीं किए, मेरी चिंता किए। और क्या होगा जब आपकी बुढ़ापा में ना, वो जब बड़ी हो जाएगी, घर की मलकिन हो जाएगी, तो वो सबको लौटाएगी, लौटाएगी, आपका प्रेम को लौटाएगी। लेकिन आपने नफरत दिया है, घृणा दी है, कैसे होगा? जो आप बीज बोते हैं उसी के तो फसल काटते हैं। याद है ना KABIR साहब की पंक्ति, KABIR कमाई आपनी निष्फल कभी न जाए, बोया पेड़ बबूल का। याद है कि नहीं है? याद कर लो। <laughs> आम कहाँ से खाए, बोया पेड़ बबूल का, कांटे का पौधा लगा करके आम का फल नहीं पा सकते। अर्थात गलत करके अच्छे परिणाम की आशा आप नहीं कर सकते। ये नियम है, ये कुदरत का नियम। ऐसा थोड़ी KABIR साहब ने कहा तब से हो गया। अच्छा, KABIR साहब जब ये पंक्ति नहीं कहे थे ना, तब तो बबूल का पौधा लगाकर भी आम फल जाता था। क्या सच है ये? <laughs> आपको क्या लगता है? अरे भाई, जो घटना घट रही थी कुदरत में, सदगुरु KABIR ने समझा और उसको हमारी भाषा में समझा दिया। बस इतनी सी बात है, इतनी सी बात है। हम नहीं समझ रहे थे उस चीज़ को, हमारी भाषा में उन्हीं घटनाओं को उपदेश करके बताया कि देखो ऐसा है, समझो इस चीज़ को, तो गलत ना करो। अदृश्य मैंने कहा, इसी प्रकार से मन की शांति, शांत रहना सीखो। हम सभी चाहते हैं मेरे घर में शांति का वातावरण बने, चाहते हैं सभी। मैं एक चीज़ बताऊं, उसके लिए सबसे पहला काम क्या है? आप चाहते हैं कि आपका घर का वातावरण शांत हो, तो पहला काम है आप शांत होना शुरू कर दीजिए।
आप शांत होना शुरू कर दीजिए। आप चिल्ला करके, आप हल्ला करके, आप क्रोध करके, आप चिढ़ करके, भुनभुना करके, <coughs> उद्वेगित हो करके कभी भी घर के वातावरण को शांत नहीं कर सकते हैं आप। क्यों? क्योंकि आपके भीतर से जो रेडिएशन क्रिएट हो रहा है ना, देखिए ये विषय अलग हो जाएगा फिर। हर आदमी एक रेडिएटर की तरह है, रेडिएशन क्रिएट हो करता है हर समय। जैसे आपका मोबाइल, ख्याल करिए आपके मोबाइल के बारे में कह रहा हूँ, आपका मोबाइल, आप किसी के नंबर को डायल करते हैं और जिसका नंबर डायल किए उसकी मोबाइल फ़ोन बजने लग गया। अच्छा, आपके फ़ोन से वहाँ तक क्या गया? कुछ तो गया, तार तो है नहीं, क्या गया वहाँ तक के? उसी को कहते हैं तरंगे, वेवलेंथ, वाइब्रेशन, कुछ तरंगे गई है। अदृश्य है ना वो, अदृश्य है, लेकिन काम करती कि नहीं करती है? ऐसे ही आपके भीतर से एक तरंगे निकलती हैं, एक फ्रीक्वेंसी होती है। किसकी? आपके विचारों की, आपकी भावनाओं की। आपके अंदर कैसे भाव हैं, कैसे सोच रहे हैं। यदि आप लगातार किसी के विषय में गलत सोच रहे हैं, उनके प्रति गलत भाव है, तो उन्हें आप सामने आने पर अच्छा महसूस नहीं करा सकते। ये नियम है। कैसे? जैसे मैं कह रहा था कि आप पति और पत्नी हैं, भाई और भाई हैं, आप पत्नी के लिए कपड़े ला दें, खाने पीने की चीज़ें ला दें, सारी, और यहाँ तक के गहने भी ला करके दे दें, लेकिन आपके मन में उनके प्रति द्वेष है, नफरत है, घृणा है, वैमनस्य का भाव है, आप उन्हें पसंद नहीं करते हैं, तो आपको क्या लगता है वो जो कपड़ा और गहना है वो प्रेम बढ़ा देगा? नहीं बढ़ाएगा, वो काम नहीं करेगा, क्योंकि ये वस्तु जा रही है, आपका भाव क्या जा रहा है अंदर से, अंदर से वो वाइब्रेशन जाता है। यदि आप उनके विषय में गलत सोच रहे हैं तो वस्तुओं से समाधान नहीं होगा, समाधान होगा अंदर को बदलो, उनके प्रति अच्छा सोचना शुरू करो। यही उल्ट सब किसी के लिए भी कह सकते हैं, हम किसी के लिए भी कह सकते हैं। आप जो सोचते हैं वो पहुंचता है, आपकी भावनाएं पहुंचती हैं, विचार पहुंचते हैं, और ये इतने शक्तिशाली हैं, इतने प्रभावकारी हैं, विचारों से भी 500 गुना ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, कभी नाम सुनेंगे उसकी जो वो होता है ना, तरंगे होती है, <coughs> उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है ना, वो इंटेंसिटी कितनी तेज है, उसकी तीव्रता, वो भावनाओं की और ज़्यादा। देखिए, दो चीज़ बता करके मैं विराम लूँ क्योंकि ये विषय बहुत बड़ा है, संक्षिप्तम बताता हूँ। आप विचारते हैं, सोचते हैं, वो मस्तिष्क मन से, मन में विचार पैदा होते हैं, लेकिन हृदय में विचार नहीं, हृदय भावना, हृदय से भावना निकलती है। मैंने एक पुस्तक पढ़ी है, द पावर ऑफ हार्ट, हृदय की शक्ति। ये बहुत कमाल का लेखक, उन्होंने लिखा है, बहुत सारे प्रयोग दिए हैं उसमें, हृदय की शक्ति। और ये तो सदगुरु KABIR कह रहे हैं, दिल माँ खोज दिलही माँ खोजो यह करीमा रामा, हृदय बसे। तो दिल के लिए बात बार बार जो कहते हैं हृदय में है, हृदय में है, वो इसीलिए कहते हैं कि सारी शक्ति यहाँ समाई हुई है, उसको उद्घाटित करिए, उसको उजागर करिए। तो कैसे ये बात कर रहा था कि आप, आ, विचार आप उसको शब्दों में अभिव्यक्त करते हैं। देखिए, मैं बोल रहा हूँ, विचार दे रहा हूँ, उसे आप कान से सुन रहे हैं। जो मेरे मन के विचार हैं उसे मैं शब्दों के माध्यम से प्रक्षेपित कर रहा हूँ, भेज रहा हूँ। लेकिन भावनाओं का रास्ता क्या है भेजने का? भावनाओं को तो आप बोल के नहीं बता सकते हैं। जैसे मैं पूछूं आपसे, आप अपने गुरु महाराज के प्रति कितनी श्रद्धा करते हैं, कितना प्रेम करते हैं? बहुत। अरे बताओ तो कितना? अरे बहुत। कैसे बताओगे? नहीं बता सकते ना, नहीं बता सकते। भावनाओं की अभिव्यक्ति शब्दों से नहीं हो सकती है। कैसे होती है? हृदय की भावना हृदय से निकलती है और सीधे हृदय में चली जाती है, और उसका वेग विचारों से भी ज़्यादा। शब्द बाद में पहुंचेंगे, मेरी भावना आप तक पहले पहुंचेगी। कैसे? जैसे आपके घर एक मेहमान आया, और मेहमान जानते हो कैसा? अनवांटेड गेस्ट, एक ऐसा मेहमान जिसे आप पसंद नहीं करते, लेकिन चूंकि दरवाजे पर आ गया है, आपको कहना पड़ता है, दरवाजे की मर्यादा है, आइए बैठिए। कहेंगे ना, आओ आओ बैठो बैठो। ये आप मुंह से कह रहे हैं, लेकिन भीतर वाला क्या कह रहा है? ये बदमाश क्यों आ गया? समझ रहे हैं? तो आप जो कह रहे हैं वो तो बाद में पहुंचेगा, आप जो सोच अंदर की भावना है ना वो पहले पहुंच जाएगी, और क्या कहेगा वो समझ जाएगा, मेरा आना इनको पसंद नहीं है। क्योंकि आप जानते हैं भाषा दो प्रकार की होती है, कल भी मैंने चर्चा की थी। एक है जो हम बोलते हैं वाणी, इसको कहते हैं वर्बल लैंग्वेज, दूसरा है बॉडी लैंग्वेज, और एक है देह भाषा। वो बोलता है दूर तक जाता है, क्योंकि जब आप किसी को आते हैं और पसंद करते हैं तो सबसे पहला काम क्या होता है? आप उन्हें देखकर मुस्कुराते हैं, समझ रहे हैं ना, मुस्कुराते, और मुस्कान ही इंडिकेट कर रहा है वेलकम, आइए, स्वागत है, दिल से स्वागत है। और किसी के आने पर मुंह फुला लिए, मुंह बना लिए, वो पता चल जाता है।
इसलिए अंतस की शुद्धि पर ध्यान दो, वो दिखाई नहीं देती है और वही शांति और अशांति का कारण बनता है। मैंने कहा शांति दिखाई नहीं देती है, प्रेम दिखाई नहीं देता है, विश्वास दिखाई नहीं देता है, क्षमा दिखाई नहीं देती है। इसी प्रकार घृणा भी दिखाई नहीं देती, नफरत भी दिखाई नहीं देती, द्वेष भी दिखाई नहीं देता है, ईर्ष्या भी दिखाई नहीं देती है, लेकिन कितना काम करते हैं ये। आप मन में द्वेष और नफरत पालकर मन में जहर बनाते हैं। ये मानसिक विष है, मानसिक विष। आप इसे रख करके कभी भी शांति का अनुभव नहीं कर सकते। और अपना नुकसान तो दूसरों का भी नुकसान करते हैं। आप दूसरों के विषय में गलत सोचते रहते हैं। बदल दो इस चीज़ को, अच्छा सोचो, दूसरों के विषय में भी अच्छा सोचो, अपने विषय में भी अच्छा सोचो, दूसरों के लिए अच्छे शब्दों का प्रयोग करो, अपने लिए भी अच्छे शब्दों का प्रयोग करो। वह करो जो आप अपने लिए करते हो वही दूसरों के लिए भी करो। जो अपने लिए चाहते हो वो दूसरों के लिए भी चाहो, तभी तो बात बनेगी। तभी तो साहब ने कहा भी, आखिर में साहब ने जो कहा, घट घट मेरो साइया सुनी सेज न कोई, सब जगत वही है। अच्छा, गोस्वामी तुलसीदास जी भी यही कहते हैं, सिया राम मैं सब जग जानी। अरे यहाँ तक भारतीय परंपरा में कहते हैं कण कण में भगवान। अरे जब कण कण में भगवान है तो फिर सबके साथ प्रेम नहीं होना चाहिए? क्यों घृणा, क्यों द्वेष? नहीं, द्वेष नहीं, नफरत नहीं। और क्या होता है जब दूसरों के विषय में गलत सोचते हैं तो दूसरों का नुकसान बाद में होता है, आपका नुकसान पहले हो जाता है। लेकिन दूसरों के लिए जब अच्छा सोचने लगते हैं, दूसरों का भला हो, ऐसा जब विचार आने लगता है, तब दूसरों का भला पता नहीं कब होगा, आपका भला शुरू हो जाता है। कैसे? इतना बड़ा आपके घर में कोई बर्तन हो, प्रयोग करना, इतना बड़ा बर्तन हो, उस बर्तन में कोयले का अंगारा जलता हुआ, जल रहा हो कोयला, उसको बर्तन से, बर्तन में भर दो कोयले के अंगारे से। <coughs> क्या होगा? जो सबसे पहली आंच किसे लगेगी? सबसे पहली गर्मी किसको लगेगी? उसी बर्तन को, फिर दूसरों को। पहला नुकसान बर्तन को, फिर दूसरे को। दूसरा प्रयोग क्या है? उस अंगारे को खाली कर दो, बर्तन खाली कर दो और उसकी जगह में फ्रिज से बर्फ के टुकड़े निकाल लो और उस बर्तन को पूरे बर्फ से भर दो। पहली शीतलता किसको मिलेगी? उसी बर्तन को, फिर दूसरे को। अब ध्यान ये देना है, हमारे भीतर में बर्फ है या आग है, प्रेम है कि नफरत है, क्या है ये देखो जरा से। वो पहला नुकसान हमारा होता है। हम अपना, इसलिए तो कहते हैं आत्महत्यारा। <laughs> स्वामी जी ने कहा है आत्महन गति जाए, जो न तरे भवसागर नर समाज अस पाए, सो कृत निंदक मंदमती आत्महन गति जाए। आत्महत्यारे हैं हम, स्वयं का नुकसान करते हैं। मेरा निवेदन है, जीवन को बर्बाद होने से बचाएं। बहुत मूल्यवान जीवन मिला है। हर समय का सही उपयोग करो, आपस में प्रेम बढ़ाओ, विश्वास बढ़ाओ। और ये काम अपने आप नहीं होगा, करना पड़ता है। जो फसल आप चाहते हैं उसका बीज बोना पड़ता है। बीज बो, प्रेम का बीज बो, विश्वास का बीज बो। जैसे खेत में जो फसल चाहते हैं उसका बीज बोते हैं। धान चाहिए धान का बीज, मक्का चाहिए मक्के का बीज, गेहूं चाहिए गेहूं का बीज, चना चाहिए चना का बीज बोते हैं तभी तो मिलेगा। अभी जैसे मैंने कहा ना, बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ से, आम चाहिए आम का बीज। आपको प्रेम चाहिए ना, प्रेम का बीज बो। विश्वास चाहिए विश्वास का बीज बो। क्षमा चाहिए क्षमा का बीज बो। कहाँ बोएंगे, ये मुख्य प्रश्न है। कहाँ बोएंगे? KABIR साहब ने तो कहा है, प्रेम न बाड़ी उपजे, प्रेम न हाट बिकाए, राजा प्रजा जही रुचे शीश दिए ले जाए। प्रेम बाड़ी में पैदा नहीं होता है, कैसे बोएंगे आप? नियम है इसका। जीवन का जो बीज है वो जीवन में ही बोना पड़ता है, क्योंकि प्रेम आप कहाँ अनुभव करते हैं? जीवन में। नफरत कहाँ अनुभव करते हैं? जीवन में। तो ये जो बीज है जीवन में ही बोना पड़ेगा। एक सूत्र मैं कहता हूँ, शायद आपके काम के लायक हो और याद कर लें। दूसरों के जीवन में जो हम बोते हैं उसे हम अपने जीवन में काटते हैं। फिर से दोहराऊं, मैं रिपीट करता हूं, दूसरे के जीवन में जो आप बोते हैं उसे आप अपने जीवन में काटते हैं। थोड़ा सा चेक कर लेना चाहिए। यदि मैं क्रोध का बीज बोता हूं तो मैं क्रोध की फसल अपने जीवन में काटूंगा। अर्थात जो आस दूसरों का मतलब जो आपके अलावा आपके आसपास जो लोग हैं, चाहे वो पत्नी के रूप में हो, पति के रूप में हो, भाई के रूप में हो, सास ससुर के रूप में हो, पिता पुत्र, कोई भी हो अदर, चाहे आपके कर्मचारी हो, ऑफिस के, कहीं भी ग्राहक जो भी मिले, दूसरों के जीवन में क्या बो रहे हो, यदि क्रोध भेज रहे हो तो लौट कर पाओगे, नफरत लौट कर पाओगे, घृणा तो लौट कर मिलने वाली है। लेकिन प्रेम का बीज बोओगे प्रेम मिलेगा, विश्वास का बीज बोओगे विश्वास का फल वापस आने वाला है। जो आप भेजते हो वो लौट करके आपको मिलता है। ये कुदरत का नियम है। इसलिए सबके साथ सुंदर व्यवहार करने के लिए सबके प्रति प्रेम का भाव रखें, मैत्री का भाव रखें, सहयोग का भाव रखें। ये आपको भीतर से उद्भावित करना है और वो भीतर है, ऑलरेडी है, उसको बढ़ाओ, बढ़ाओ। और कितना होगा बढ़ा करके, बार बार करते हैं तो बढ़ता है वो, बार बार करते हैं बढ़ता है वो। उस चीज़ को जिसका आप बार बार करते हैं वही बढ़ता है। क्रोध बार बार करेंगे क्रोध बढ़ेगा जीवन में, नफरत बार बार करेंगे नफरत बढ़ने वाली है, घृणा करेंगे वही बढ़ेगा। लेकिन प्रेम बार बार करेंगे, सहयोग बार बार, क्षमा बार बार करेंगे, क्षमा की शक्ति बढ़ेगी। जिसको आप बार बार करते हैं उसकी शक्ति बढ़ती चली जाती है, और जिसको आप नहीं करते उस शक्ति को खोते चले जाते हैं। किसकी, कौन सी शक्ति को बढ़ा रहे हैं जीवन में जिसका आप बार बार प्रयोग कर रहे हैं? आप देख लीजिए आपके जीवन में क्रोध ज़्यादा आता है कि प्रेम ज़्यादा आता है, दूसरों को दोष ज़्यादा दिखाई देता है कि अच्छाइयाँ दिखाई देती है। आप, आप दोष ज़्यादा दिख रहा है तो इसका मतलब दोषों को देखने की आदत डाल ली है, अभ्यास बना लिए हैं आप। लेकिन अच्छाइयों को देख रहे हैं तब आप उसकी आदत डाल लिए हैं, उसका अभ्यास कर लिए हैं। सहयोग का भाव जग रहा है या सहयोग लेने का क्या जग रहा है? आपको जीवन बदलना है, अपना जीवन। मैं एक सूत्र कहूँ, आपका जीवन आपके हाथ। बस इस चीज़ को समझें। मैंने पुस्तकें कहीं पढ़ी इस विषय पर। टेरिसा च्यूंग एक लेखिका हैं आयरलैंड की, उन्होंने आयरलैंड की, उसने लिखा है आपकी किस्मत आपके हाथ। और अपने ही भारत के एक लेखक है कृष्ण चोपड़ा, उसने लिखी है आपका जीवन आपके हाथ। और हमारे पूर्व राष्ट्रपति ए पी जे अब्दुल कलाम, उन्होंने लिखा है आपका भविष्य आपके हाथ। आपका भविष्य आपके हाथ। कैसा भविष्य का निर्माण करना चाहते? मैंने एक पुस्तक पढ़ी, सुखद भविष्य का निर्माण कैसे करें। आपको ही तो करना है, कैसे करें सुखद भविष्य का निर्माण? ये तो मैं भविष्य में ही बताऊंगा। <laughs> आप खुद कर सकते हैं अपना भविष्य का निर्माण। आप हैं निर्माता, आप हैं अपने जीवन के निर्माता। या तो आप बिगाड़ें या तो आप बनाएं, आप स्वतंत्र हैं। आप सबके प्रति यही शुभकामना है कि आपके जीवन में सुंदर स्वास्थ्य मिले, आपस का प्रेम बढ़े, संबंधों में मधुरता आए, समृद्धि हो और मन की शांति बनी रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबको धन्यवाद देते हुए अपनी वाणी को विराम देता हूँ। साहेब बंदगी।